देश के पहले समलेंगिक राजकुमार मारवेन सिंग गोहल ने अपने समलेंगिक दोस्त से शादी कर लिए उन्होंने 6 जुलाई 2022 को ओहयो के कोलंबस के एक चर्च में दियांडरे रिच डर्सन के साथ शादी की हैं आपको बता दें बहर रोयल फैमली के पहले ऐसे सदस्त हैं जिन्होंने अपने समलेंगिक होने की बाद सारजनिक तौर पर कही थी जिसके बाद काफी बबाल भी मच गया था आए जानते हैं उनकी इस खास समलेंगिक शादी के बारे में प्रिंस मानवेन सिंग और दियांडरे डिच डर्सन कई सालों से साथ रह रहे हैं अन्डियो डिच डर्सन ने सोशल मेडिया पर साधी की तस्बीरें और शादी का सार्टिफिकेट भी शेयर किया है मानवेन सिंग राजपीपला रियासत के पूर्व महराजा रगुभीर सिंग राजएन सिंग और पूर्व महरानी रुकमणी देवी के पुत्र हैं मुंबई स्कूल में उनकी स्कूली सिख्षा हुई है जबकि मुंबई मीठी बाई कॉलेज परीसर में बने अमरिद बेन जीवन लाल कॉलिज से उन्होंने इस नातक किया है पत्नी से तलाक के बारे में उन्होंने एक बार भाबक पोस्ट करके वताया था कि इनका वैबाहिक जीवन सुख़द नहीं रहा था उन्हें इस बात का दुख नहीं है कि किसी लड़की का जीवन उन्होंने खराब किया 2006 में मानदेन ने एक लोकल अकवार को इंटर्विव दिया इस इंटर्विव में बताया कि वो समलैंगेक है वो भारत के किसी भी रोयल फैमली के पहले सदस है जिन्होंने अपने समलैंगेक होने की बात साबजनेक दोर पर कही सुनने में हिस्टॉरिक लग रहा है लेकिन उस समय बहुत बवाल मच गया था 2018 में जब सुप्रीम कोर्ट ने धारा 370 खटा कर समलैंगेक रिस्टों को अपरात के दायरे से बाहर किया तब गोहल ने अपना महल गिक कम्यूनिटी के मेंबर्स के लिए खोल दिया था ये वही महल था जहां से सालों पहले उन्हें बाहर निकाल दिया गया था अब भी अपने हैरिटेस महल को रिसॉर्ट और फिल्म शूटिंग के लिए स्टोडियो में तबदील कर चुके हैं साल 2007 में मानवें जाने माने आमेरी की शोधा उपेरा विन फ्रे में शिर्कत कर चुके हैं साल 2009 में कर दो कर चूँ आमेरी की शोधा सेलिटेस लिए समया में जास नहीं में तूम हैं बाहर नहीं पुके हैं झाल झाल